दोस्तों, stock market इन्वेस्टमेंट में अगर हम किसी अच्छे फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग stocks में, खासतौर पे वो जब पेनी stock के दाम पे ट्रेड कर रहे हो, एंटर करते हैं अर्ली स्टेजेस में और एटलीस्ट तीन चार पाँच साल के लिए होल्ड करते हैं, तो हम एक अच्छा खासा multibagger रिटर्न्स पा सकते हैं। इसका सीधा सीधा एग्जांपल आप यहाँ पे देख सकते हैं। KPIT टेक, इसको बाई किया गया था करीब करीब अट्ठावन रुपए के प्राइस पे और ये करंटली ट्रेड कर रहा है पंद्रह सौ रुपए के प्राइस के आसपास पर share. यहाँ पे चौबीस सौ सतहत्तर परसेंट के आसपास रिटर्न्स मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। तो अगर यहाँ पे बाइंग साइकोलॉजी समझे तो आप देख सकते हैं कि कोविड के समय पे 2020 में जून जुलाई के आसपास ये stock प्राइस करीब करीब अट्ठावन रुपए के आसपास ट्रेड कर रहा था और उसके बाद एक अच्छा खासा रिवर्जन दिया। सारे यहाँ पे ब्रेकआउट करते हुए एक अच्छा खासा यहाँ पे 30 गुना के आसपास रिटर्न्स देता हुआ दिखाई दे रहा है। अब कितने stocks बाय किए गए, कितना इन्वेस्टमेंट किया गया, ये डिपेंड करता है कि हमारे ओवरऑल इन्वेस्टमेंट अमाउंट कितना है। पॉइंट यहाँ पे ये है कि क्यों इसको अट्ठावन रुपए के आसपास बाई किया गया, जो कि एक पेनी stock के दाम पे ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा था। stock market इन्वेस्टमेंट में अगर हम सही stocks में सही समय पर बाई करते हैं तो यकीन मानिए हम भी एक प्रॉफिटेबल इन्वेस्टर जरूर से जरूर बन सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से Stock4Retail पर stock market से जुड़ी एक नई जानकारी के साथ। दोस्तों वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग साथ ही साथ इन्फॉर्मेटिव भी होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में हम कुछ इंपॉर्टेंट stocks के बारे में डिस्कशन करेंगे और साथ ही साथ ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि क्या इन stocks में हमें KPIT जैसे रिटर्न्स मिल सकते हैं आने वाले समय में या नहीं। तो वीडियो को यहाँ पे पूरा देखिए और कुछ नया सीखिए और वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। आप लोगों के कमेंट से हमें पता चल रहा है कि आप लोग सीख रहे हैं और इम्पॉर्टेंटली आप लोग प्रॉफिटेबल बनने की राह पर आगे बढ़ रहे हैं। ठीक है, चलिए यहाँ पे जो पहली कंपनी जिसके बारे में बात करेंगे उसके फंडामेंटल्स देख लेते हैं। किसी भी कंपनी के फंडामेंटल्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। यहाँ पे कंपनी कंसिस्टेंटली डिविडेंड प्रोवाइड कर रही है, कंपनी यहाँ पे प्रॉफिटेबल है, कैश फ्लो हालांकि नेगेटिव है, पेट्रोस की स्कोर के हिसाब से जस्ट पासिंग मार्क्स है, ग्राहम नंबर से बहुत ज़्यादा दूर नहीं गई है, रिटर्न ऑन इक्विटी बेहतरीन है, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड बेहतरीन है और डेट हालांकि चौवालीस करोड़ का है बट डेट टू इक्विटी यहाँ पे जीरो पॉइंट थ्री सेवन है, डेट की वजह से फेलियर के चांसेस कम है। प्राइस टू अर्निंग रेशियो के हिसाब से और पीजी रेशियो के हिसाब से आपको ओवर वैल्यूड देखने को मिल रहा है और यहाँ पे ऑल इन ऑल देखें तो ये 52 वीक्स हाई के आसपास ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है। जनरली हम जब भी इन्वेस्टमेंट करते हैं तो हमारी साइकोलॉजी क्या होती है कि 52 वीक्स लो के आसपास वाले stocks को बाई करना है। अब यहाँ पे ये stock तो 52 वीक्स हाई के आसपास ट्रेड कर रहा है और साथ ही साथ यहाँ पे industry price to earning ratio से ज़्यादा प्राइस टू अर्निंग रेशियो भी, भी ट्रेड कर रहा है। तो आगे हम टेक्निकल्स जब देखेंगे तो हमें ये बात क्लियरली समझ में आएगी। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए तो ये जो कंपनी है ये एक बल्क पैकेजिंग कंपनी है और ये इंडिया सेकेंड लार्जेस्ट मैन्युफैक्चरर है ड्रम्स की। अब हमने देखा कि KPIT में अट्ठावन रुपए के आसपास बाइंग की गई थी, राइट। KPIT उस समय पे कर क्या रही थी, और उसके बिजनेस सेगमेंट में आने वाले समय में क्या ग्रोथ का स्कोप था। इतना इंपॉर्टेंट पॉइंट हमें पता करना उस समय भी ज़रूरी था। ये नहीं कि stock प्राइस में गिरावट हुई है तो हमने जस्ट ब्लाइंडली बाई कर लिया। तो यहाँ पे टीपीएल प्लास्टिक, ये जो पर्टिकुलर कंपनी जिस कंपनी के बारे में हम डिस्कस कर रहे हैं, इसका बिजनेस सेगमेंट क्या है और बिजनेस सेगमेंट पे आने वाले समय में क्या ग्रोथ का स्कोप है, ये देखना हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, इन तीनों की तीनों stocks में जो हम डिस्कस कर रहे हैं, इन तीनों में एक कॉमन पैरामीटर है जो कि आगे हम आपको बताएंगे, उससे आपको क्लियरली समझ में आएगा कि कैसे हम stocks को फिगर आउट करते हैं अपने इन्वेस्टिंग डिसीजन मेकिंग के लिए। अब यहाँ पे टेक्निकल लेवल्स देखें तो एक दिन के कैंडलस्टिक चार्ट पे आपको शानदार चार्ट पैटर्न बनाता हुआ दिया है और रिसेंटली यहाँ पे एक कन्विंसिंग ब्रेकआउट भी हमें देखने को मिला। हालांकि आज के दिन यहाँ पे थोड़ा सा सेलिंग प्रेशर देखने को मिल रहा है। ठीक है, चलिए अब इसको हम कर देते हैं एक मंथ के कैंडलस्टिक चार्ट पर। तो एक मंथ के कैंडलस्टिक चार्ट पर आप देखिए आपको एक अच्छा खासा ब्रेकआउट देखने को मिला अड़सठ रुपये के आसपास, और इस stock ने एक तरह से देखा जाए तो आपको एक तरह से यू टाइप की या वी टाइप की रिकवरी आपको देखने को मिल रही है इस पर्टिकुलर stock में। तो ऑल इन ऑल यहाँ पे कह सकते हैं कि ये stock एक रिकवरी फेज में आपको चलता हुआ दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं इस पर्टिकुलर कंपनी के बारे में। तो इस कंपनी ने share स्प्लिट किया था, इस कंपनी ने बोनस share दिया था वन इस टू वन की रेशियो का और वन इस टू फाइव की रेशियो का stock स्प्लिट। तो stock स्प्लिट क्या होता है, बोनस share क्या होता है, ये एटलीस्ट हम Retail इन्वेस्टर्स को पता रहना चाहिए। तो यहाँ पे 2021 में इन्होंने stock बोनस अनाउंस किया था और 2022 में stock स्प्लिट कर दिया था। अब देखिए जो प्राइस है करंटली अस्सी रुपये के आसपास है, राइट। तो वन इस टू वन की रेशियो का बोनस मतलब सीधे सीधे प्राइस वन सिक्सटी रुपीज़ का हो जाएगा और यहाँ पे वन इस टू फाइव की रेशियो का stock स्प्लिट मतलब सीधे सीधे आठ सौ रुपये का यहाँ पे प्राइस हो जाएगा अगर हम बोनस को हटा दें, अगर हम stock स्प्लिट को हटा दें जो कि इन्होंने कर रखा है। तो यहाँ पे क्लियरली आप देखिए कहाँ पे आठ सौ रुपये का प्राइस, कहाँ पे अस्सी रुपये का प्राइस। तो हम Retail इन्वेस्टर्स के दिमाग में ये आता है साइकोलॉजिकली कि अस्सी रुपये सस्ता है, आठ सौ रुपये महंगा है, बल्कि ऐसा नहीं होना चाहिए। हमें पूरी की पूरी एनालिसिस करते हुए डिसाइड करना चाहिए कि वेदर करंट बाइंग प्राइस जो है वो अपने फंडामेंटल्स को सेटिस्फाई कर रही है या नहीं। ठीक है, और ध्यान दीजिए तो यहाँ पे महज 631 करोड़ रुपए के आसपास मार्केट कैपिटलाइजेशन हमें देखने को मिल रहा है। ठीक है, यहाँ पे शेयर होल्डिंग पैटर्न देखिए तो 75% के आसपास प्रमोटर्स हैं, 25% के आसपास हमें ओवरऑल पब्लिक देखने को मिल रही है। तो जनरली जैसे कि वीडियो की शुरुआत में हमने बताया था, राइट, हम जब इनिशियल स्टेजेज में कंपनीज में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो वहाँ पे ग्रोथ का पोटेंशियल ज़्यादा होता है और अगर हमारी पोर्टफोलियो में अच्छे फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग stocks होते हैं तो हमें रिटर्न्स मिलने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। देखिए हम हमारे चैनल पे बेसिकली अभी तक अलग फंड्स, इन्वेस्टमेंट्स, ट्रेडिंग और stock से रिलेटेड चीज़ों के बारे में आपसे इन्फॉर्मेशन शेयर करने की कोशिश की है। तो आज भी मैं आपको कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ जो कि I think हम सबको पता होना चाहिए। क्या आपने आईपीओ के बारे में सुना है? शायद आप में से कुछ लोगों को आईपीओ के बारे में पता होगा, बट जिनको नहीं पता है उनको बता दूं कि आईपीओ यानी कि इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग एक प्रोसेस होता है जिससे प्राइवेट कंपनी अपने shares को पब्लिक करती है और मार्केट में बाइंग एंड सेलिंग के लिए अवेलेबल कराती है। अब यहाँ पे सवाल ये आता है कि भाई इसमें इन्वेस्टमेंट करने के क्या फायदे हैं। देखिए इसमें इन्वेस्टमेंट करने का सबसे बड़ा फायदा है ग्रोथ पोटेंशियल।
इनिशियल स्टेजेस में जब भी कंपनी आईपीओ लाती है और आप उसके shares एक्वायर करते हैं तो आपको अपॉर्चुनिटी मिलती है उसके ग्रोथ का हिस्सा बनने की। लेकिन ध्यान दीजिए तो यहाँ पे रिस्क भी एसोसिएटेड रहता है, इसलिए आपको पूरी information and research and guidance के साथ ही इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। तो ये सारी चीज़ों में आपकी मदद कर सकता है Motilal Oswal. Motilal Oswal एक बहुत ही रेप्यूटेड एंड ट्रस्टेड नाम है इन्वेस्टमेंट इंडस्ट्री में। इनके पास काफ़ी अच्छी रिसर्च एंड एडवाइजरी टीम भी है जो कि आपको टाइम टू टाइम सही रिकमेंडेशंस भी देंगे। आप इनके हेल्प से equity and futures and options में भी ट्रेड कर सकते हैं और इसके साथ ही साथ आप इनकी यूजर फ्रेंडली ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से अपने सारे इन्वेस्टमेंट्स आसानी से ट्रैक कर सकते हैं। आईपीओ एक exciting and rewarding investment opportunity होती है और Motilal Oswal आपको प्रोवाइड करता है वो सारे रिसोर्सेस एंड टूल्स जो कि आपके आईपीओ इन्वेस्टमेंट्स को सक्सेसफुल बनाए रखने में मदद करेगा। तो इनकी लिंक्स और डिटेल्स वगैरह मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी, आप वहां से Motilal Oswal को एक्सप्लोर करते हुए अपने इन्वेस्टमेंट जर्नी की शुरुआत कर सकते हैं।
Investment in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.
ठीक है, चलिए हम यहाँ पे बात कर रहे थे stocks के बारे में, राइट। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो ये जो पर्टिकुलर कंपनी है, इस कंपनी के बारे में आप देखिए तो प्रमोटर शेयर होल्डिंग 62% के आसपास है, पब्लिक शेयर होल्डिंग केवल और केवल 10% से भी कम है। यहाँ पे 9% के आसपास, 9.5% के आसपास आपको पब्लिक शेयर होल्डिंग देखने को मिल रही है और एक अच्छा खासा यहाँ पे आपको इंस्टीट्यूशनल शेयर होल्डिंग यानी कि क्वालिफाइड इन्वेस्टर्स का इन्वेस्टमेंट देखने को मिल रहा है। तो जब भी हम किसी stock में इन्वेस्टमेंट कर रहे होते हैं तो ऐसे stock में सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट यह देखना होता है कि उसमें इंस्टीट्यूशंस क्या कर रहे हैं। इंस्टीट्यूशंस ने अगर अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो क्लियर कट हमारे लिए एक सिग्नल होता है कि ऐसी कंपनियों में हम भी एक इन्वेस्टमेंट करते हुए आने वाले समय के लिए एक अच्छा ऑप्शन प्रोवाइड कर सकते हैं अपनी पोर्टफोलियो को ओवरऑल। तो कॉपी इन्वेस्टिंग बुरी नहीं होती है, बट हमें ये पता होना चाहिए कि हम कॉपी क्यों कर रहे हैं, किन्हें कॉपी कर रहे हैं और आने वाले समय के लिए क्या स्कोप है उस कंपनी में ग्रोथ का ओवरऑल। ठीक है, तो ये जो कंपनी है जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं, ये कंपनी है Motherson Sumi Wiring India Limited. अब Motherson Sumi Wiring India Limited recently demerge हुई थी अपनी पेरेंट कंपनी से। उस डीमर्जर के बाद भी इन्होंने टू इस टू फाइव की रेशियो का बोनस share अनाउंस किया था नवंबर 2022 में। तो जिसकी पेरेंट कंपनी थी वो लिटरली हर एक दो साल पे बोनस share अनाउंस करती रहती थी। तो यहाँ पे हम भी एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि Motherson Sumi Wiring India Limited हर एक दो साल एटलीस्ट तीन साल पे बोनस share अनाउंस करती रहेगी। ऐसे में यहाँ पे फंडामेंटल्स देखें तो कंपनी कंसिस्टेंटली डिविडेंड प्रोवाइड करी है, प्रॉफिटेबल है, कैश फ्लो हालांकि नेगेटिव है, पेट्रोस की स्कोर के लिए हालांकि यहाँ पे फिट नहीं बैठ रही है, बट ओवरऑल देखें तो रिटर्न ऑन इक्विटी बहुत ही बेहतरीन है, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड बहुत ही बेहतरीन है और डेट बिल्कुल ना के बराबर है। ग्राहम नंबर के हिसाब से महंगे दाम पे ट्रेड कर रही है, प्राइस टू अर्निंग रेशियो के हिसाब से यहाँ पे ओवर वैल्यूड दाम पे ट्रेड करती हुई दिखाई दे रही है। अब ये stock भी यहाँ पे आप देखिए तो 52 वीक्स हाई के आसपास आपको ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है। मार्केट कैपिटलाइजेशन 30,000 करोड़ रुपए के आसपास यहाँ पे देखने को मिल रहा है। ठीक है, तो Motherson Sumi Wiring India Limited इसका बिजनेस सेगमेंट अगर हम देखें तो ये बेसिकली एक leading and fast growing full system solution provider है ओईएम्स के लिए और ये अपने बिजनेस सेगमेंट में यानी कि वायरिंग हार्नेस सेगमेंट में 40% का एक तरह से देखा है तो मोनोपोली बिजनेस होल्ड करती है। तो किसी भी कंपनी में अगर हमें मोनोपोली बिजनेस देखने को मिल रहा है तो ऐसी कंपनी में अगर हम इन्वेस्टमेंट करते हैं तो हमें पोटेंशियल ज़्यादा रहता है हमारी पोर्टफोलियो में रिटर्न्स मिलने का लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के तहत, ठीक है। यहाँ पे अगर हम देखें टेक्निकल लेवल्स तो एक दिन के कैंडलस्टिक चार्ट पे कहीं नहीं जाता हुआ दिखाई दे रहा है। एक दिन के कैंडलस्टिक चार्ट पे आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हैं आपको एक कंसोलिडेशन जोन देखने को मिल रहा है। वहीं पे एक मंथ के कैंडलस्टिक चार्ट की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको एक ब्रेकआउट मिला है चौंसठ रुपए के आसपास। तो ब्रेकआउट मिलने के बाद पिछले एक दो तीन महीनों से यहाँ पे सस्टेन करने की कोशिश कर रहा है, यानी कि आपको एक साइनोसोडियल एक बॉक्स बनता हुआ नजर आ रहा है। तो बॉक्स, अगर बॉक्स में ब्रेकआउट आपने देखने को मिलता है आने वाले समय में, यानी कि प्राइसेस सत्तर रुपये के ऊपर सस्टेन कर जाते हैं आने वाले कुछ महीनों में, तो ऐसे में एक नए हायर हाई प्राइसेस हमें देखने को मिल सकते हैं इस पर्टिकुलर stock में, ठीक है। चलिए यहाँ पे बात करते हैं एवीटी नेचुरल प्रोडक्ट्स लिमिटेड के बारे में। तो ये जो पर्टिकुलर कंपनी है कंसिस्टेंटली डिविडेंड प्रोवाइड करी है, प्रॉफिटेबल है, कैश फ्लो भी पॉजिटिव है, पेट्रोस्की स्कोर के हिसाब से लॉन्ग टर्म के लिए फिट बैटरी ग्राम नंबर से ज़्यादा दूर नहीं गई है, रिटर्न ऑन इक्विटी बहुत ही बेहतरीन है, रिटर्न ऑन कैपिटल ऑन प्रोडक्ट बेहतरीन है और डेट यहाँ पे ना के बराबर है। प्राइस टू अर्निंग रेशियो के हिसाब से और पीजी रेशियो के हिसाब से ये stock अंडर वैल्यूड दाम के आसपास ट्रेड करते हुए दिखाई दे रहा है। अब ये देखिए तो 52 वीक्स लो के आसपास ट्रेड कर रहा है और साथ ही साथ अंडर वैल्यूड भी है और यहाँ पे भी आपको 1326 करोड़ रुपए के आसपास मार्केट कैपिटलाइजेशन देखने को मिल रहा है। तो इस वीडियो में हमने कहा था रेट कि इन तीनों में एक कॉमन पॉइंट है और वो कॉमन पॉइंट ये है कि इन तीनों में आपको मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से आने वाले समय के लिए ग्रोथ का स्कोप देखने को मिला और साथ ही साथ इन तीनों ने कभी ना कभी stock स्प्लिट या बोनस share इशू कर रखा है। ध्यान दीजिए तो इन तीनों के फेस वैल्यूज आपको 10 से कम ही देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। तो ये बात आपको एज ए Retail इन्वेस्टर समझनी चाहिए कि प्राइसेस कम है तो प्राइसेस क्यों कम है, ठीक। यहाँ पे एक दिन के कैंडलस्टिक चार्ट पे डिस्काउंट देखने को मिल रहा है, गिरावट देखने को मिल रहा है और साथ ही साथ एक मंथ के कैंडलस्टिक चार्ट की बात करें तो एक मंथ के कैंडलस्टिक चार्ट पे यहाँ पे शानदार चार्ट पैटर्न बनाता हुआ मिलता है और साथ ही साथ करंटली देखा जाए तो एक सौ चौंतीस रुपये से आपको रिसेंट हाई से एक अच्छा खासा डिस्काउंट भी मिला है। तो जो stock आपको लॉन्ग टर्म में higher highs higher lows pattern बनाते हुए देखने को मिलते हैं, उन stocks में अगर गिरावट होती है तो गिरावट के बाद एक नया हाई बनाते हैं, एक नया हाई बनाते हैं। ये जो गिरावट हुई है यहाँ से एक नया हाई आपको देखने को मिल सकता है। तो कहने का मतलब ये कि हायर हाइज हायर लोज वाला पैटर्न अगर हम पता कर लेते हैं अच्छे फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग stocks में, तो हम एक अच्छे खासे पॉइंट पे बाई करते हुए उसमें एक अच्छा खासा रिटर्न्स पा सकते हैं, ठीक है। चलिए अब यहाँ एवीटी नेचुरल प्रोडक्ट्स में अगर हम देखें तो जैसा कि हम कह रहे थे share स्प्लिट यहाँ पे हुआ था फेस वैल्यू वन इस टू टेन की रेशियो में और साथ ही साथ बोनस share भी अनाउंस किया था और ये सब किया था बहुत पहले 2012 2013 में। तो यहाँ जो प्राइसेस हैं सतासी रुपये का आठ सौ सत्तर रुपये just because of stock split और सोलह सौ सत्रह सौ रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा होता है ये stock अगर इन्होंने कभी बोनस share या stock स्प्लिट ना किया होता। ठीक है, यहाँ पे हालांकि देखेंगे तो 75% प्रमोटर्स हैं, 25% के आसपास पब्लिक है और इंस्टीट्यूशंस ना के बराबर हैं। तो ऐसे stocks भले ही हमें फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग देखने को मिल रहे हो, ऐसे stocks में भले ही हमें एक ग्रोथ की अपॉर्चुनिटी देखने को मिल रही हो, ऐसे stocks भले ही हमें एक कम प्राइस पे ट्रेड करते हुए दिखाई दे रहे हो, बट ऐसे stocks जिनमें इंस्टीट्यूशंस ना के बराबर हैं, ऐसे stocks में हमें अपनी पोर्टफोलियो का 2 3 4 परसेंट ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहिए। यहाँ पे क्लियर कट आप देख सकते हैं कि इंस्टीट्यूशंस को पता होता है कि कंपनियां कैसी हैं। अगर उनको पता होता कि कंपनी वाकई में अच्छी है तो थोड़े बहुत इंस्टीट्यूशंस हमें यहाँ पे देखने को मिल रहे होते। हालांकि एकमात्र डिसाइडिंग क्राइटेरिया नहीं होता है, हो सकता है इंस्टीट्यूशंस के भी पहुंच से दूर हो सकती है कंपनियां, क्योंकि हजारों कंपनियां लिस्टेड है, तो इस बात का भी हमें ध्यान दे के चलना होता है। तो इसलिए मैं आपको कहता हूँ कि कोई एक पॉइंट डिसाइडर पॉइंट नहीं होता है stock market इन्वेस्टिंग में। ठीक है, तो यहाँ पे ये particular company AVT natural products limited, इनके प्रोडक्ट सेगमेंट देखिए तो crop science, food and beverages, animal nutrition and health, cosmetics and personal cares के लिए ये प्रोडक्ट्स मैन्युफैक्चर करते हैं। और हम ये कह सकते हैं कि इन सभी में कभी ना कभी या हमेशा डिमांड रहती ही है। तो अगर हम ऐसे एनालिसिस करते हुए अच्छे fundamentally strong stocks figure out करते हैं अपने लिए और उसमें इन्वेस्टमेंट करते हैं, तो हम KPIT जैसे stocks अपनी पोर्टफोलियो के लिए फिगर आउट कर सकते हैं। तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही दोस्तों, उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी, इसमें दी गई जानकारी आपके काम की होगी। वीडियो को लाइक करिए, कोई भी सवाल हो तो कमेंट जरूर करिए और वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर करिए। और दोस्तों यहाँ पे डिस्क्लेमर की किसी तरह का रिकमेंडेशन नहीं होता है हमारी वीडियोस में कि आप ब्लाइंडली हमारे द्वारा डिस्कस किए गए stocks में इन्वेस्टमेंट करिए। हम आप लोगों के लिए इन्फॉर्मेशन लाते हैं ताकि आप सीख सके और एक प्रॉफिटेबल इन्वेस्टर बनने की राह पर आगे बढ़ सके। और जहाँ तक रही बात Motilal Oswal की, तो उनकी लिंक्स और डिटेल्स हमने डिस्क्रिप्शन में दे दी है, आप उनको एक्सप्लोर कर सकते हैं और अपने इन्वेस्टमेंट और ट्रेडिंग जर्नी की शुरुआत उनके साथ कर सकते हैं।